विलसती डोलो परी वनमाली तरल सरो रूह शिरसी अताली विलसती डोलो परी वनमाली तरल सरो रूह शिरसी अताली विलसती डोलो परी वनमाली तरल सरो रूह शिरसी अताली विलसती डोलो परी वनमाली तरल सरो रूह शिरसी अताली विलसती अताली तरल सरो रूह शिरसी अताली विलसती अताली वनमाली तरल सरो रूह शिरसी अताली विलसती डोलो परी वनमाली तरल सरो रूह शिरसी अताली जनायति गोपी जना करताली कापी पुरोन रित्यती पशुपाली जनायति गोपी जना करताली कापी पुरोन रित्यती पशुपाली विलसती डोलो परी वनमाली तरल सरो रूह शिरसी अताली विलसती डोलो परी वनमाली तरल सरो रूह शिरसी अताली आयम अरन्यक मंदन शाली जयति सनातनारस परिपाली आयम अरन्यक मंदन शाली जयति सनातनारस परिपाली विलसती डोलो परी वनमाली तरल सरो रूह शिरसी अताली विलसती डोलो परी वनमाली तरल सरो रूह शिरसी अताली आयम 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 एर र्रूह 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 र्रूग्या र्रूह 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 र्रू क्रिष्णा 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 क्र लुष्णा कृष्णाा। धरे हरे रमारे राम धर मारे हरे ले रे क्रश्णावे क्रश्णा किष्णाउ प्रश्णा इव राम हरे राम, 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 रे, हरे, हरे, कुष्णा, हरे, कुष्णा, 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 ब्राम राम अरे हारे हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा शॉरिंस Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram Rama, Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna हरे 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 राम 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 रा Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare RAM, Hare RAM, RAM Hare Krishna, Hare Krishna Hare, Hare Ram, Hare Windows अरे किस्टाONEY डिस्ना डिसना अरे हरे अरे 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 ऑड hasgi अरे अरे किस्ना अरे अरे मेंम्रिष्म मियनल महिश्मा वजे ऑने Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Ram, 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 Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, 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 Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare, Hare Hare, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare, Hare Hare, Hare Hare, Hare Hare, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, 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 Hare Hare Hare, Hare Hare, Hare Hare, Hare Hare Hare, Hare Hare, Hare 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 है downward है बवर रप gerade किस्ट ओुशना इसना किशना इसना है अरे आ मरे रप्र राम है दम ऐख बाने अरे अरे किशन ब perform yak designation किशना तरह तरहे रफ बुवक्षणना एंच दद खिव और रमरे बंदम् है आरे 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 आर हरे राम, हरे राम, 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 र क्ष़ना हो अच्ष्ड बl où अच्ष्छर ऑर अवाना मर अई ् dabei अच्ष्छ्छर क किया वगाने वान व newer अच्ष्छर η है अब मारे अग्यों hello कुछना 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 ऍरेंन माय अब्रो के अएया है फैसे हम अजय को नाहि हुश्जा cred जाक बीच्ष्र एक किष्ण खूलर अबंड 309 हरे आप लृष्टॉ ऱुष्टॉ रगर बॉष्टॉ औ उ किसना अ सुआर आप किसना अ ह employer हुष मैं रह mudarدة हुष्ट secularness यह भुष्मार मोन ब्सकी किस्स्ति अरे नठे आ अरे किस्ना किस्ता इंचे पिस्ता किस्ता अरे नग्रेश नाथ मार राम एप अरे क्रिष्ण किष्णा किष्णा आरे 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 राम आरे राम आरे आरे विलसति डोलो परी वनमाली तरला सरोरुह शिरसियत आले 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 Translation Refrain Garlanded with forest flowers, Lord Krishna splendidly plays on the swing like a black bee on a moving lotus flower. The gopi friends fall down to offer respectful obe demonstrates. They swing him with great pleasure. One gopi claps her hands and other gopi dances. all glories to lord krishna who wears forest decorations and who tastes the nectar of eternal raan Shri Shri Rupa Goswami की जाए Hare Krishna मामंत्र की जाए Shri Prapad की जाए Hare Krishna thank you so much Hare Krishna thank you Radhika for this wonderful की तर Hare Krishna thank you आज की कारेकरिम को आगे बढ़ाने के लिए और हमारे वक्ता का परिचादीने के लिए मैं हमारी हूँ आज की जाए मेरी आवाज आ रही है जी प्रहुआ Hare Krishna स्कॉन दामोदर देश यात्रवद्वरा आयोजित इस नित्यम भागवत सेविया में आप सभी भक्तों का स्वागत है सो आए हम एक छोटे से पर्चे के साथ आज की अपने वक्ता हीज होलेने मिनाश्र स्वाए महाराज की हावान करें हमाने मिनाश्र भक्ती विगाष स्वाए महाराज स्री लिय परभपात के सिस्ष्य है इन्हें दिक्षा परभपात से 1971 में ग्रहन किया उसके बाद 25 साल से प्रभु जी एसिया के बिविन ने देसों जैसे कि इंडिया, फिलिपिन्स, चाइना, ताइवान, सिंगापूर, हॉंग कॉंग, मलेशिया और थाइलाइन में प्रीचिंग कर रहे हैं इस पीरियड में प्रभू ने अनंत सोल को जो है प्रैक्टिकली गाइडेंस और डीप इंस्परेशन दिया है महराज की सन्यास दिक ख्रीषा राम हरी राम राम हरे अधिरे और गर्चन महराज है है कि आहे तो इसको आएं है कि रहें दर पर गोड़िक्ट पड़ेंगे बिकीन ल मैं यहां से Państwo पढ़ता हूं पर लें तर्ल स्मादू उद्धों माब प्रभु सब्दार्थ और तात्पर भी पढ़ दू जी प्रभु सब्दार्थ तस्मात इसलिए उद्धव हे उद्धव मा भुख्षस्व मत भोग करो विश्यान इंद्रिय विश्यों को असत असुद इंद्रिय हैं इंद्रियों द्वारा आत्म आत्मा का अग रहन अनभव करने की अच्छमता निर्भातम जिसमें प्रकठ है पश्य इसे देखो वैकल्पिकम भौतिक द्वैत पर अधारिच ब्रहमम मोह ब्रहम इसलिए हे उद्धव तुम भौतिक इंद्रियों से इंद्रिय त्रिप्त भोग का प्रयास मत करो यह देखो किस तरह भौतिक द्वैत पर आधारिच भ्रहम मनुष्य को आत्म साक्षातकार से रोकता है हर वस्तु भगवान की सक्ति तथा संपत्ति है और भगवान की प्रेमा भक्ति में प्रेक्ट होने के लिए है भौतिक वस्तुवों को भगवान से प्रथक देखना और उन्हें अपने अधिकार में करकी भोगने के लिए समझना वैकल्पिक भ्रहमम कहलाता है अपने भोग की वस्तु यथा भोजन वस्त्र आवास या वाहन का चुनाव करते समय मनुस्य उस प्राप्तव्य वस्तु के गुणों पर विचार करता है फल सुरू भौतिक जीवन में मनुस्य निरंतर चिंता मगम रहता है और अपने जीवन आनन्द के लिए सरोतम इंद्रिय त्रिप्ति प्रात करने का प्रयास करता है किन्तु यदि वो हर वस्तु को भगवान की संपत्ती मानता है तो उसे लगेगा कि हर वस्तु भगवान की प्रशन्नता के लिए बनी है उसे कोई नीजी चिंता नहीं रहेगी क्योंकि तब वह भगमान की प्रेमा भक्ति मात्र में लगे रहने से तुष्ट रहेगा ऐसा संभव नहीं है कि भगमान की संपत्ति का दुरुपयोग करने के साथ साथ आत्मसाथ साथकार में प्रगति की जा सके प्रभु सारे पढ़ ली थे जो आज कि श्लोक है ना चिप्तो अव्मानित असिद्धी प्रलब्द अस्युत अथवा परिहापित निस्ठुयुत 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 परियत प्रलब्दो सुईत अथवा तांडिता सन्निध रुद्धो वा व्मानित अवमानित उपेचित असिद्धा गुरे व्यक्तियों द्वारा प्रलब्ध उपहास किया गिया असुयतह इरिश्या किया गिया अथ्वा या फिर ताडितह तालन किया दिया गिया सन निरुद्धह बाधा गिया वा अथ्वा वृत्या अपनी जीविका साधन का वा अथ्वा परिहा पितह वंचित किया गिया प्रबार बारंबार एवं इस्प्रकार प्रकम्पित विचुब्द किया गया स्रेह काम जीवन का सर्वुक्ष लक्ष चाहने वाला कृच्छ गतह कठिनाईयों का अन्भो करते हुए आत्मनाम अपनी बुद्धी से आत्मनम अपने को उद्वेरत बचाए जो वेक्ति जीवन के सर्वुक्ष लक्ष को प्रात करना चाहता है उसे बुरे लोगों द्वारा उपिच्छित होने अपमानित किये जाने उपहास या इरश्या किये जाने या फिर अग्यानियों विक्तियों द्वारा बारं बार मारे पीटे जाने बांदे जाने या अपनी जीविका छीने अपने पर थूके जाने या अपने उपर पेशाब किये जाने जैसी कठनाईयों के बावजूद अपने आपको आध्यात्मिक पत पर सुरक्षित रखने के लिए अपनी बुद्धी का प्रयोग करना चाहिए। वह सही बुद्धी से अपने मन को आध्यात्मिक पत पर इस्तिर रखता है। वक्ताओं में वर स्रेष्ट। श्री उद्धव ने कहा हे स्रेष्ट वक्ता किरपक्त करके मुझे बतलाएं कि मैं किस तरह ठीक से समझू। सुदुरु अस्मिम मन्य आत्म मन्य सधित क्रमं विदुसामपी विश्वानं पकृतिही बलीयसी रित्वे तत्वधर्नं निरंता सांतस्ताहे चरनालेयान। सब्दार्थ सूदु सहम अत्यंत असह इमम इसे मन्य मैं मानता हूँ आत्मनी अपने उपर असत अज्यानी पूरसो द्वारा अतिकरमण अकरमण को विदुसाम विद्वानु के लिए अपी भी विश्व आत्मन हे ब्रह्मान के आत्मा प्रकृतिही मनुस्य का बध्य व्य ही निश्चही बली यसी अत्यंत प्रबल रते के अत्रित तत्तो धर्मा आपकी भक्ती में निर्तान लगते हुए सांतान सांत ते आपके चरण आल यान चरण कमलों पर निवास करने वाले हे विश्वात्मा मनुष्य का भौतिक जीवन में बंधन अत्यंत प्रबल है अतह अज्यानी पुरुसों द्वारा किये गए अपरादों को सह पाना बड़े बड़े विद्वानों के लिए भी अत्यंत कटिन है केवल आपके वे भक्त जो आपकी प्रेम भक्ती में निरंतर है और जिनोंने आपके चर्ण कमलों में रहते हुए सांती प्राप्त कर ली है वे ऐसे अपरादों को सह पाने में सक्षम है ताथ पर जैश्रुवन भग्वान की महिमा के श्रवन तथा कीर्तन में अग्रसर हुए बिना औरे ग्यान से कोई संत नहीं बन सकता दिर्गकालीन भ अग्वान के चर्ण कमलों की सरण करनी चाहिए जिनोंने श्री उद्धा को बड़े अद्वुत तरीके से ज्यान का असली अर्थ बतलाया है इस प्रकार स्रीमत भागवत के ग्यारवें सकंद के भौतिक स्रिष्ट के तत्तों की गणना नामक 22 अध्याय के श्रील भक्ति व अकाया चक्सोर अन्रिली तन्येना तस्मै श्री गुरवे नमाहा वंचा कउपता अरुब्यस्या कृपसिंदु बयवचा पधितनाम पवानिभ्यो वैष्न विभ्यो नमो नमाहा जैश्री कृष्न चैतन्या प्राभु निद्यानदा स्रिया द्वाइता गधाधा श्री व सध्पहा सधी गुर बखतब बुण हाथ पारी करश्णा हरे क्र्ष्णा क्रॉ्ण स्डर्ष्णा क्रॉ्छ्णा हाथ आरे आरे आम अरे आमा, रामा, नारे आरे आरे The Lord Krishna is coming to this is a conclusion of his the end of this chapter coming which he's been speaking about the material nature. तो बगवान कृष्णा यहां पर भातिक प्रकृति के बारे में बात कर रहे हैं और यह अध्याय का अंथ है. So he appeals to Uddhava, do not try to enjoy sense gratification. Don't waste your energy just trying to get pleasure to the material body. तो उद्दव से कह रहे हैं अपना जीवन मत बरबात करो इंद्रिय त्रिप्टी के पीछे इंद्रिय भोग करके खुशी ढुणने का प्रयास मत करो. And Lord Krishna says try to understand the illusion of material sense gratification that it is simply an illusion. और वो उद्दव को बोल रहे हैं ये ब्रह्म समझने का कोशिश करो बहुतिक जीवन के ये बहुतिक जीवन के वल एक ब्रह्म है. The illusion is we're thinking oh this is happiness or we're thinking oh this is suffering. We're making distinction good and bad what I like what I don't like. तो ब्रह्म ये है कि हम सोचते हैं ये खुशी है और ये गम है और हम सोचते हैं ये चीज मुझे पसंद है और ये चीज मुझे पसंद नहीं है. So Lord Krishna says this illusion is what is preventing us from realizing our spiritual nature. तो Bhagawan Krishna कहते है ये जो ब्रह्म है ये हमें रोक रहा है हमारे आद्यात्मिक रूप को समझने के लिए. And if we understand that everything is actually the property of the Supreme Lord then we will want to use it in the proper manner for His service. So अगर हम समझेंगे के सब कुछ भगवान की संपत्ती है तो हम उसको सही तरीके से भगवान की सेवा में लगाना चाहेंगे. But if we think it's something separate if we think this is separate from Krishna oh no that's Krishna's this is mine if we are thinking like that then that is a big problem this is going to cause our fall down to the under the material energy. परन्तु अगर हम सोचेंगे के ये कृष्ण से अलग है ये चीज कृष्ण की नही है ये मेरी है तो फिर ये इस प्रकार की सोच हमें बहुत एक स्थर पे गिरा देगी. तो हमें बहुत साफ रूप से बहुत पश्ट रूप से ये सिद्दान समझना है के वास्तव में कुछ भी मेरा नहीं है सब कुछ कृष्ण का है तो बहुत एक जीवन में लोग हमेशा उन्ठा में होते हैं हमेशा वो सोच रहे हैं कि किस प्रकार का भोग है मैं भोगता हूँ अवोन हैXT FRED नह की अवोन नहीं है विश ल़ैं companion और पर deserved we had day मैं अवाब एक्निकर्षार और चनिकर्या वैं ख।।।।।।।।। और ये समझता हैं कहता हैं ।।।।।।।।।।।॥।।।।।।॥॥ conclude, envy them. Oh, I would like to have that car. My car is just a very simple car. जिसके पास बहुत अच्छी गाड़ी है, जिसमें सारी अच्छी चीजें हैं उप्योग करने के लिए, तो इस प्रकार वो उस व्यक्ति से इर्शा कर बैठता है और सोचता है, मुझे भी ऐसी गाड़ी चाहिए. And if one is living in a simple little room, single room, in an inexpensive neighborhood, then we will envy the person who is living in the condominium, in the luxury neighborhood. तो अगर हम देखते हैं कि कोई व्यक्ति एक सादारंग से छोटे से कमरे में रहा पड़ा है, बहुत सरल जीवन बिता रहा है एक छोटे से कमरे में, तो वो उस व्यक्ति से इर्शा कर बैठता है, जो एक बहुत महेंगे इलाके में रहता है, या बहुत बड़े घर में रहता है, जिसको रहने की बहुत ज्यादा सूविदा है, इस प्रकार के वातावरन में रहता है, तो उस व्यक्ति से सरलता से रहने वाला व्यक्ति somebody's enjoying more than me, they've got the more expensive car, they've got the more luxurious house, they're enjoying more than me, this is envy, and this is what keeps us in material life. So we have to always guard against this kind of mentality, we have to control the mind, and we have to understand everything is actually the property of the Lord, and it's for His pleasure. If one understands everything is for the pleasure of the Lord, then we won't feel this envy, we won't have this anxiety, we'll just be able to simply do our service in any condition. So if we understand that everything is for the Lord, then we won't be able to do it in this manner. We'll know that everything is for the Lord. We see the example, Kulavika Shridhar, Kulavika Shridhar was a very poor Brahmana, he lived in a very broken-down house with holes in the roof, and he didn't even have nice cloth, he didn't even have a nice pot to drink water from, it was an old steel pot. So, one day Lord Chaitanya sat on the throne of Lord Vishnu. And he told all the devotees to come, and he was giving them benedictions. And then he asked the devotees to bring Shridhar. He wanted to give Shridhar benediction. So, on the worry, they didn't even know who Shridhar was, they had no idea who is this person. Lord Chaitanya had to tell them, and then they went there and they saw, oh, he's living in this little shack, broken-down house, but they could hear him chanting the holy name very loudly. So, they brought Shridhar to Lord Chaitanya, and Lord Chaitanya asked Shridhar, I said, I want to give you benediction, what can I give you, what would you like, would you like a new home, would you like a new wife, would you like money, how can I please you? But Shridhar said, no, no. He said, why I should want anything? He said, the bird lives in his nest, in the tree, and the king lives in his palace. He said, why I should change anything? Everyone is living and enjoying or suffering according to their past. He said, I just want to go on and do my service, whatever I get. I spent half to worship Mother Ganga. So, Kulavika Shridhar's request said, no, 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 me are not. He is on the house, he is on the house, he is on the house and has come to work. He is on the house, he is on the house, he is on the house, he is on the house. रहा है और हर व्यक्ति अपने पिछले किये गए करम के अनुसार या तो वो कुछ भोग रहा है या कोई पीड़ा में है तो ये मुझे नहीं बदलना है मुझे बस अपनी सेवा करती रहनी है और जितना भी मेरी आमधनी होती है उसका आदा में गंगा मा की सेवा में तो कुलवेच श्रीदर ने चैतने माप्रभू से का, आप कृपिया मुझे ये आशिरवाद दीजिये, कि जैसे मैं कर रहा हूं, वैसे करता रहूं। तो कुलवेच श्रीदर जी की ये मानसिकता नहीं थी, कि कुछ भी वस्तु उनके इंद्रियत रिप्टी के लिए है, वो ये जानते थे कि सब कुछ कुछ कृष्ण का है, और कृष्ण की सेवा के लिए है। तो तो अगर हम गंबीर हैं, अगर हम आध्यात्मिक चेतना में प्रगती करना चाहते हैं, तो हम अपने इंद्रित्रिप्ती के लिए कुछ उप्योग नहीं करना चाहेंगे, और ये सब जो वस्तुएं हैं भौतिक जगत की, इनको त्यागेंगे. Bhagavad Gita, Lord Krishna, describes the nature of the living entities in the material world. Lord Krishna said, beside this there is another energy of mind which are all living entities and they are trying to exploit the resources of the material world तो भगवाद गीता में भगवान शी कृष्णा इस श्लोक के मार्द्यम से जीव का क्या स्वरूप है वो समझा रहे हैं के अपर्यस इदस्त्वन्यम प्रकृद्धि विद्धि मी परा जीव भूत महापा हो या ये दमधार्यते जगत के इस प्रकृति के परे एक और प्रकृति है एक और शक्ति है मेरी जो ये जीव है जो जीव आत्माएं है और ये सब जीव आत्माएं मिलकर इस भौतिक शक्ति का जो भौतिक जगत है इसका सोशन करना चाहरे है So we want to see everything as Krishna's property and it's meant for His service for His pleasure not for ours All right and then Lord Krishna then continues speaking to Udhava and He tells him how we have to be very tolerant and we have to tolerate all kinds of abuses and not be disturbed So we have to use the intelligence to keep ourself on the spiritual platform So even though we are abused and insulted and badly treated still a devotee should tolerate these things and accept them as a mercy as the arrangement of the Lord for our purification So we see examples like Lord Jesus Christ was nailed on the cross but He was not bitter to the people who were crucifying Him He prayed to God to forgive them So we see that Jesus Christ Jesus Christ He was placed on the cross on the cross but He was He was He was So it takes a very strong intelligence to detach yourself from the material of your body of your body So that intelligence is acquired by spiritual practice by keeping very strong faith and devotion and detachment from all pleasures of the world So this is a strong sense of and the spiritual practice and the spiritual practice and the spiritual practice Haridash Thakur was beaten in the marketplace but he did not have any bitterness towards the people who were beating Him He understood they are just doing their duty Haridash Thakur Ji was killed in the beach bazaar but they did not have any damage of the people who were killed They understood that they were just doing their work So actually this last verse of this chapter here it's preparing for the next chapter the next chapter is going to be about the brahmana from Avanti and how he gets insulted and he tolerates so many injustices he's very badly treated but he tolerates and he got spiritual perfection So we will be hearing that this very important narration about the brahmana from Avanti how he used his intelligence he fixed his mind on the super soul and this way he was able to overcome all the material he was able to tolerate all material the bad treatment which he received so us and to Udava and all of us that we should tolerate all these kind of abuses we should not be disturbed by all of these things which are just simply insults to the body we should understand we're not the body so so Udava he is saying to Lord Krishna well he said that it's very difficult to tolerate all these offenses when people, ignorant people do these horrible things to you, it's very difficult not to be disturbed तब उद्दव भगवान से कह रहा है कि इस प्रकार से सहना ये बहुत कथिन है जब अज्ञान व्यक्ति हमारे साथ इस प्रकार से बुरा व्यभार करते है उस समय सहीशनु रहना ये बहुत कथिन है तो हम लोग बहुतिक दुनिया में बहुत समय से रह चुके हैं और यहाँ पर जब कोई हमारे शरीरिक रूप से हमारे अपमान करता है ये कुछ कहता है तो उसको सह पाना बहुत कथिन है बट उरवा से डवोटीस हो इस देवोटीस हो इस देवोटीस हैं बहुतिक रूप पर जो ने भगवान के चरण कमलों का आश्रे लिया है वो ये सब चीज़ से सकते हैं तो हमें प्रयास करना है बगवान के चरण कमल का आश्रे लेना और ये प्रयास हम करते हैं भगवान के विशे में बोलके और सुनके तो अगर हम अच्छे से श्रवन करेंगे और अच्छे से कीरतन करेंगे तो मन भगवान के चरण कमल पर स्थित होगा और हम ये सब चीज़ें बहुत आसानी से से सगेंगे हम रुकेंगे और जानना चाहेंगे कि किसी को कोई प्रशन है अगर किसी भक्त के पास कोई प्रशन है तो हमारे पास प्रयाप समय है हम प्रशन पूछ सकते हैं तरती माताजी का हाथ उपर है आप पूछ सकते हैं माताजी हरे किश्ण प्रभुजी हरे किश्ण गुरु माराज प्रभुजी मैं कोशन है कि जबकुल इंसल्ट करता है हमारे किश्ण तरता है तो माता जी पूछ रही है कि अगर कोई हमारी बेजजदी करता है, हमारा अपमान करता है, तो समय हमको बहुत बुरा लगता है और हम सोचते हो यह बहुत बड़ी बात है, इसने मेरा अपमान कर दिया, तो समय हम कैसे इस विचार को सहें? तो महाराज कहे रहे हैं उस समय हमें सोचना है कि मुझे ये बेज़ती ये अपमान इतना भारी लग रहा है क्योंकि मैं इतना आसक्त हूं इस भौतिक शरीर से इसी कारण से मुझे ये बहुत भारी चीज लग रही है तो मुझे अनासक्त होना है इस भौतिक जगत से मुझे और अधिक शरवन और कीवतन करना है we should understand whatever pain and disturbance we feel it is simply due to our own ignorance उमें समझना है कि जो भी दर्द या तकलीफ हमें उस समय मैसूस होती है वो हमारे अज्ञानता के कारण ही है जो लोग हमें मार रहे हैं वो अज्ञानता में है लेकिन इसका ये मतलब नहीं के हमें भी अज्ञानता में रहना चाहिए I understand अब समझ रहे है ये स्कुर्वाणाज हरे कृष्णा प्रभुजी दन्डवत प्रणाम इसी से रिलेटेड एक प्रशन है कि हमें कब तक मतलब सहन करना चाहिए अभी तो हम बहुत इश्रीर में हैं तो बिल्कुल तो अपने को डिटैज नहीं कर सकते हैं तो एक इंसान हमारे हस में बेचती करता रहे, इंसल्ट करता रहे तो उसको तो आदत पर जाती है हमारी मतलब इंसल्ट करने की तो हमें कब तक बरताष्ट करना चाहिए Hare Krishna So Hare Krishna Guru Mahaj, her question is Till when should we tolerate? She's saying that often what happens is people get accustomed to insulting us and it then becomes their habit, they go on insulting us and since we are in this material world we are not able to completely detach ourselves and if we just allow people they will just take us for granted and keep insulting us so in such a situation, till when should we be tolerant? Yeah, okay, somebody is insulting you you know, they will insult you for some time but they will not go on insulting if they see that they can disturb you then they will insult you but if they see that you're not disturbed you don't mind it then they won't keep insulting you तुमारा रच कहे रहे हैं कि आपको कोई हमेशा अपमानित नहीं करते जाएगा कुछ समय के बाद वो रुखी जाएगा और अगर वो देखेगा कि आपको अपमान करने के बावजूत आप विचलित नहीं हो रहे हो तो वो अपमान करना बन कर देगा यदि आप उसके आपमान से विचलित होते रहोगे तो वो तो फिर आपका अपमान करते रहेगा तो जो अपमान करने वाले व्यक्ति होते हैं यह आनन्द यह खुशी लेते हैं दूसरों को तंग करके लेकिन अगर वो देखेंगे कि आप अपमान होने के बावजूत तंग ही नहीं हो रहे हो तो वो आपका अपमान करना बन कर देंगे अब सुनेंगे जो ब्रामना है अवंती देश से उन्होंने कैसा व्याभार किया उनके साथ जो उनका अपमान कर रहे थे अपमान की जो शिक्षा है यह बहुत महत्वपून आदेश है आम सबके लिए जो सन्यासी होते हैं में विशेश करके उनकी प्रातनाओं को जबते हैं क्योंके सन्यासी के लिए सहीशनु होना बहुत आवशक है सन्यासी जो जो सन्यासी बहुत जगत छोड़ता है तो जो दूसरे आम व्यक्ति होते हैं वो से इशा करते हैं और वो केते हैं आरे वो तो ऐसा ही व्यक्ति है सब कुछ छोड़ दिया है दूसरे के ऊपर बैड़के जीना चाता है सन्यासी, they recite this mantra which was chanted by the brahmana from Avantidesh तो जो सन्यासी है वो उस मंत्र का उच्छारन करते हैं जो अवंती देश के ब्रामन बताते हैं इतम साष्टाया परात्मनिष्टम अज्यासितम पुर्वतमेल महार्शिभी आम्तरिश्यमी दरंतपरंतमो मकुंदगी निशाईवयाईवा The Brahmana from Avantidesh says that I meditate, I fix my mind on that Lord who is a super soul, who is in the heart of all living entities Yes, Manish In this way, I overcome all the obstacles of the material world तो इस प्रकार से ये जो अवंती ब्रामन है ये इस श्लोक के माद्यम से कहते हैं कि मैं मेरा मन जो सब चीजों के स्त्रोथ हैं जो परमात्मा हैं उनके उपर मैं अपना मन स्थित करता हूँ और इस प्रकार से अपना मन स्थित करने के कारण मैं ये सब बहुतिक जगत के बादाओं से बच जाता हूँ So you can also chant that mantra you don't have to be a sanyasi or at least you don't have to externally be a sanyasi but you can be renounced internally you can be a sanyasi internally तो अब भी ये mantra जब सकते है बले ही आप बारिय रूप से sanyasi ना हो लेकिन अंतरिक तरीके से आपको sanyasi होना है तो इसलिए ये जो mantra है अवन्ति ब्रामन का आप भी इसको जब सकते है Okay Thank you प्रभुजी बहुत बहुत धन्यवाद आपका बहुत बहुत थैंक्यो Hare Krishna Thank you माताजी Hare Krishna प्रभुजी Hare Krishna माताजी प्रभुजी जैसे अभी बता रहे हैं कि बहुतिक संसार में तो हमें किसी के पास कोई वस्तु नहीं होती है तो और दूसरे के पास होती है तो इसे इर्शा करता है कि मेरे पास भी ऐसा होना चाहिए लेकिन अगर अध्यात्मिक जीवन के अंदर अगर इर्शा हो कि मेरी असी स्थिति नहीं है मेरी मतलग शंता नहीं है शारी रही कि जो भी और दूसरे इसने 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 वो कर रहे हैं in the material world if someone has more than us to enjoy then we get envious of that person but in spiritual life if we see someone is able to chant and do more things nicely and if we start getting envious of that person on spiritual account then what should we do then you should go to that person who is got more than you and you should ask them... तो आपको उस व्यक्ति के पास जाना चाहिए जुसके पास आध्यात्मिक धृष्टी से आपसे अधिक है और उससे जाके बोलना चाहिए के कृपिया मुझे आशिरवाद दीजिये ताके मैं भी आपकी तरह सेवा कर सकूँ उनसे आशिरवाद लीजिये आप उनका संपर्क कीजिये और उनकी सेवा कीजिये ताके आप उनका आशिरवाद पासको प्रभुजी रही नाइस आंसर प्रभुजी थैंक यू सो मच दन्यवाद मताजी आपके जिए प्रभुजी जिए प्रभुजी और आपक प्रभुजी थैंक अंट्छाइब्य। तो प्रभू पूच रहे हैं कि मैंने कई कथाओं में सुना है कि अगर हम सेवा करेंगे तो उससे हम विनमरता प्राप्त कर सकते हैं जो हमें इन तकलीफों में आसानी से गुजरने के लिए सहायता करता है तो कृपिया इस पर थोड़ी रोशनी डालिए कि यात्रा की सेवा करना किस प्रकार से हमें विनम रहोने में और इन तकलीफों से बचने में सहायता करेगी Yes, well, of course, doing service, when we do service, different attitudes may be there, and somebody even may do service in a grudging manner in a spiteful manner, they don't really like to do it, but somehow they have to do it, they're forced to do it, so that's not, of course, ideal, but even then, because they're doing some service, there's some benefit there. तो माराज बता रहे हैं, जब हम सेवा करते हैं, तो सेवा भी विबिन विबिन प्रकार की मानसिक्ता या मनोस्तिति में की जाती है, तो कभी-कभी कोई व्यक्ती सेवा करते हैं, तो वो प्रसंता से सेवा नहीं कर रहे हैं भगवान की, वो इस प्रकार से सेवा करते हैं, कि बहुत उनकी सेवा में इस प्रकार की भावना होती है कि मुझे सेवा कर रही है इस प्रकार से सेवा करते हैं न चाते हुए सेवा करना हो तो फिर उस प्रकार से सेवा करके हमको ज़्यादा लाप प्राप नहीं होगा परन्तु क्योंकि हम फिर भी उस प्रकार से भावना से भी सेवा कर रहे हैं, कि हमारी भावना जैसे अनिच्छा से सेवा कर रहे हैं, इस प्रकार की भावना है, लेकिन क्यों भी सेवा, क्योंकि सेवा तो कर रहे हैं, तो कुछ लाव होगा. But the Shastras also tell us, Mahatsrivam Dwaramahurvimottes, by serving the devotees, the great souls, it opens the doors to liberation. But if you serve the objects of the senses, then if you serve just the objects of the senses, just for your sense pleasure, it takes you to hell. परन्तु अगर आप केवल इंद्रिय विशे की वस्तुओं का सेवा करेंगे, योशिताम संगी संगम, तमो द्वारम योशिताम संगी संगम, तो उस प्रकार की सेवा करके आप नरक्य द्वार खोल लोगे अपने ले. तो प्रलाद महराज के शब्द हैं, के वो यह कह रहे हैं यांपे के, हम भक्तों की सेवा करना बहुत महत्वपून है. One devotee came to Lord Chaitanya and he said, I'm very fallen, I'm in householder life, how can I ever make advancement? And Lord Chaitanya told him, you have to chant the holy name constantly and serve the Vaishnabhas. तो एक भक्त चaitanya महाप्रभू के पास आए और कहे के, मैं तो ग्रहस जीवन में हूँ, मैं बहुत गिरा हुआ हूँ, कैसे मैं आध्यात्मिक प्रगती कर सकता हूँ? तो चaitanya महाप्रभू ने उन्हे कहा, आपको निरंतर रूप से भगवान का नाम जपना है और वैशनव सेवा करनी है. तो दूब विरेंग कर दूप दूप लगवान का थावश, दूब दूब व्रेवस बूटी जिए अजरी को दूप आधित सब्सक्राइ प्रेवानि के प्रभू आप्रे है। तो वैशनव सेवा करने के लिए जरूर विनम्रता आवश्यक है तब ही हम कर सकते हैं और अगर हम बिना कुछ वापस मांगे वह वैशनव सेवा करते हैं बिना कोई व्यक्तिगत लाप के लिए तो उस प्रकार की वैशनव सेवा हमारे शुद्धी करन में बहुत सहायक होती है तो आई ये हम सभी बख्त महराज का इस वंडर्फुल क्लास के लिए वैशनु प्रनाम के द्वारा जो है धन्यवाद करें टो गवार जो है नाम पर नेहीं थो है अभर जो सब्सक्वरा जा किल डिए वैशने करने गृओंस्ता और टो बखडार्शनीश थैशनु अभरानाम नाम वह बख्तक बिस तो आज हमारा कारेक्रम होता है तो आज हमारा सवबाग्या है महाराजी यह वहाँ पर आएंगे और कृष्णा कटा सुनाएंगे अवर साफ साफ में अमारान कुमार्परभू है इप टिली देलिक विटर रामान अरानिया खांट से नन्न कुमार्पु नामायन क्ता ठान्य वाला है और सपट साफ में संधे कारेक्रम होगा रेजिन पूल में आस यूजल 11.30 आंवड पर आईंगे अवर आज हमाराजी का थय सब्सक्राइब अन्तिम भाग पर चलते हैं जो की प्रेयर की है सवर्प्रथम हम ज्टिव निस जयता का स्वहीं महराज एड़ भक्ति विकाव माराज के स्वास्थ लिए और साथी साथ अन्य भक्ति ह्प्रशा शिन्दू कृष्ण पल्राम प्रभू His Grace उदह क्रेशट प्रभू, His Grace मदवर प्रभू, His Grace पूर्नपुरसोत्थम प्रभू जी, श्रीमान मुकेस अत्नानी प्रभू जी जो की His Grace क्रिस्ण पृम प्रभू जी के पिता जी है, स्ट्रीमान गोविंद राम गंगवानी प्रभुजी के स्वास्त के लिए हर ग्रेश स्याम सुंदर माता जी के लिए डॉक्टर सोनल माता जी के पिता जी के लिए और हमारे एक भक्त हैं इस ग्रेश नरसंग प्रशाद प्रभुजी उनका हर्ट ब्लॉक का उप्रेशन 6 अगस्त को होने वाला है उनके साथ स्वास्त के लिए रिचा गोहिन का माताजी के स्वास्त के लिए और एक और भक्त हैं बाला सहेब सिंधे जो की पृत्तदास प्रुभुजी के पिताजी है जो की ICU में है और critical situation में है पूने में सो आईए हम सभी भक्त इनके स्वास्त के लिए और इनके जल्दी ठीक होने के लिए प्रात्ना करें हरे कृष्णा एक और आगिया है प्रेयर्स हीरो मंगलानी प्रुभुजी के लिए और प्रांजली के लिए हरे क्रिष्णा सभी भक्तों का जोइन करने के लिए बहुत बधिनवान प्रणापती प्रभु रसिकान प्रभु का बेटा प्रणाव तेजा है कलो लोग यूज गया वगर उनको हाईर एड़केशन के लिए यूज गया है अग्याव के लिए यहाद बखर आि यूज ताट करू वीकर प्रणापना अच्प्रणा थैट यूज ट्रीय तुरह एक अदो किछ्वी य है तुरहिओं ट्रीय को टुरह य है ते तुरह ट्रीय को श्यूद। झाल झाल